सत्रह महीने का इनकार्सिनेशन था, सत्रह महीने से वो जेल में थे और उनको जो है बेल ग्रांट करी है।
बहुत ही हिस्टोरिक जजमेंट दिया है।
आज Manish Sisodia जी को बेल ग्रांट की है सुप्रीम कोर्ट ने। Manish Sisodia जी को सीबीआई और ईडीआई के दोनों मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि सत्रह महीने का इनकार्सिनेशन था, सत्रह महीने से वो जेल में थे और उनको जो है बेल ग्रांट करी है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि Manish Sisodia की तरफ से ट्रायल में कोई देरी नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि हमारे ट्रायल कोर्ट को और हाई कोर्ट को जो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बेल के मामले में वो हर मामला जो है सुप्रीम कोर्ट तक ना पहुंचे, उन्हें एक स्ट्रेंथ देनी, उनको, उनको, उनको स्ट्रेंथ शो करनी चाहिए थी। और जो कार्डिनल प्रिंसिपल है बेल का कि bail is rule and jail is exception, उसको विथहोल्ड किया है।
सर कब तक बाहर आ जाएंगे, कब तक? अ,
अभी ऑर्डर आया है, ऑर्डर में हमें कंडीशंस फुलफिल करने होंगे ट्रायल कोर्ट में, और जैसे ही वो हो जाएगा फिर हम, अ, अ, जो है उनकी रिहाई हो जाएगी।
बहुत ही हिस्टोरिक जजमेंट दिया है और उस जजमेंट, हिस्टोरिक जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर, आ, अभियुक्त अगर अंदर है बहुत समय से और उनका इनकार्सरेशन बहुत समय से हो गया है और उनका डिले है ट्रायल के अंदर और ट्रायल समय पे शुरू नहीं हो पा रहा है या कंक्लूड नहीं हो पा रहा है, तो in all such cases a person should be released on bail. उनको बेल मिलनी चाहिए। और उन्होंने ये हिदायत भी दी है और ये कहा भी है कि हमें ये देखने में आ रहा है कि ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट बेल नहीं दे रहे हैं इन सब केसेस में, और उन्होंने हिदायत दी कि, अ, ट्रायल कोर्ट और high court should be sensitive to these matters where person is inside, because matters of life and liberty has to be taken as the primer, uh, primary, uh, right and therefore person has to be released.